Hello and welcome back to Kiran commerce zone. So दोस्तों, आज मैं आपको करवा रहा हूं सेकंड सेशन। मैंने जो आपको शॉर्ट नोट्स प्रोवाइड किए हैं उसमें एक topic accounting principles and concept, आज उसका थ्योरेटिकल पार्ट करेंगे। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़, इसके जो mcqs हैं इसका live session होगा आज शाम सात बजे, अ, छः बजे, सात बजे बहुत लेट हो जाएगा, ठंड हो जाती है। शाम के छः बजे इसी टॉपिक का mcqs का एक live session में लेके आऊँगा। आपने आज ये काम करना है कि जो मैं आपको यहाँ पे पढ़ाऊंगा, आपके पास पीडीएफ है तो उस पीडीएफ से थ्योरेटिकल पार्ट जो है उसका पढ़ लो आप। शाम को live session में हम सब मिलके इसका टेस्ट देंगे, तो थोड़ा आपका जो है, अ, नॉलेज, थोड़ा आपका ज्ञान, थोड़े आपकी, अ, कंसेप्ट्स थोड़े और बूस्टअप हो जाएंगे। शाम को छः बजे सब यहाँ पर mock test देने आ जाओ भाई, mock test होगा तो बेसिक आपकी प्रिपरेशन वहीं से होगी भाई। अब क्योंकि बहुत पढ़ लिया आपने, अब आपका अभी का जो टाइम है ना, इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या है, mcqs, mock test, mcqs, mock test, बस इससे ज़्यादा आप कुछ नहीं, नया कुछ नहीं पढ़ना है, आप पुराने को ही रिवाइज करो। तो mock test रहेगा इसका शाम को छः बजे, आ, आ, इसी चैनल पर। और साथ ही साथ दोस्तों ये बता दूं कि नाइन हंड्रेड mcqs की पीडीएफ भी है, वो भी लेके आप प्रैक्टिस कर सकते हो। टेन mock test अलग से इसी ऐप के अंदर है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दूंगा, तो वहां से आप ये सब कर सकते हो। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का session, theoretical part mcqs live session में करेंगे। तो जैसे मैंने बोला कि accounting concepts and principle क्या है भाई, accounting concept and principles, ये कुछ जनरली एक्सेप्टेड प्रिंसिपल्स हैं जिनकी बाउंड्रीज में रहकर, जिनको फॉलो करके हम अपनी अकाउंटिंग करते हैं या बुक्स ऑफ अकाउंट्स, अ, जो है मेंटेन करते हैं, बनाते हैं। ठीक है, तो जैसे मैंने कहा था कि हमें रायता नहीं फैलाना, मेन मेन चीजें पढ़नी है, बराबर है। चलिए पहले आते हैं key points at a glance. There are three basic assumption of accounting described under, तीन अजम्पशंस हैं, ठीक है, इसके अंदर तीन अजम्पशंस हैं। जस्ट ए सेकेंड, कहाँ गायब हो गई भाई, हाँ, इसके अंदर तीन अजम्पशंस हैं। कौन कौन सी अजम्पशन है? फर्स्ट इज गोइंग कंसर्न, इसके बारे में अभी डिटेल में बात करेंगे, कंसिस्टेंसी और एक्रूअल, ये तीन बेसिक अजम्पशन हैं। इन्हीं बेसिक अजम्पशंस पे बाकी प्रिंसिपल्स जो है बने हैं। अच्छा, there are three basis of accounting system, तीन बेसिस अकाउंटिंग सिस्टम के, कैश सिस्टम, एक्रूअल सिस्टम और हाइब्रिड। क्या है कैश सिस्टम? कैश सिस्टम के अंदर क्या है भाई? कैश सिस्टम के अंदर ये है, सिंपल, ज्यादा मैंने कहा था डेप्थ में नहीं जाना। कैश सिस्टम के अंदर हम अपनी जितनी भी कैश की ट्रांजैक्शंस हैं, चाहे वो कैश की रिसिप्ट्स हैं या कैश की पेमेंट, सिर्फ वही रिकॉर्ड करते हैं। इसका मतलब जितनी उधार वाली ट्रांजैक्शंस हैं, क्रेडिट वाली ट्रांजैक्शन, चाहे वो क्रेडिट परचेज की हो, क्रेडिट सेल की हो, या कोई आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस हो या प्रीपेड एक्सपेंस, इस तरह की कुछ जो ट्रांजैक्शंस हैं वो हम रिकॉर्ड नहीं करते। सिर्फ हमारा जो मेन जो रहता है कि हमारे पास कैश आया, हमसे कैश गया, और हम अपना प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी कैश बेसिस पे ही बनाते हैं। भाई कितना हमारा कैश आया वो इनकम, जितना कैश गया वो एक्सपेंस, और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना लेते हैं। तो ये जो कैश बेसिस सिस्टम है ये जो एज ए लॉ ये एक्सेप्टेबल नहीं है, कंपनी एक्ट के अंदर एक्सेप्टेबल नहीं है, क्योंकि हमें जो अकाउंटिंग करनी होती है प्रॉपर जो हमारे Accounting Principles हैं उनको फॉलो करके करनी पड़ती है। लेकिन कैश बेसिस में हम उन प्रिंसिपल्स को फॉलो नहीं करते, क्योंकि आपको याद है एक प्रिंसिपल है एक्रूअल प्रिंसिपल, जिसमें यह है कि आपके जो खर्चे आपको इसी साल रिकॉर्ड करने हैं वेदर पेड और नॉट। तो इसमें तो जो पेड हैं वो रिकॉर्ड किए जाते हैं या रिसीव्ड है वो रिकॉर्ड किया जाता है। तो कैश सिस्टम नाम ही बता देता है कि हम इस सिस्टम के अंदर सिर्फ कैश के रिसिप्ट्स और कैश की पेमेंट देखते हैं, बाकी हम कुछ नहीं देखते। दूसरा सिस्टम है एक्रूअल। एक्रूअल सिस्टम वो होता है जो प्रॉपर अकाउंटिंग हमारे प्रिंसिपल्स को फॉलो करके, जैसे जब मैंने अभी बात की एक्रूअल प्रिंसिपल, उसमें क्या है भाई आप इस साल का अगर प्रॉफिट दिखाना चाहते हो तो इस साल के खर्चे आपको लेने ही लेने हैं, वेदर पेड और नॉट। अगर इस साल का कोई खर्चा आपने बेशक अगले साल पे किया, इस साल नहीं पे किया, फिर भी वो इसी साल के प्रॉफिट लॉस अकाउंट में आपको दिखाना है। इसी तरह कोई इनकम अगर है अगले इस साल की है लेकिन आपको अगले साल मिली, तब भी आपको इसी साल के income and profit loss account में दिखानी है। तो एक्रूअल सिस्टम ये कहता है कि जिस साल का आप प्रॉफिट दिखाना चाहते हो आपको उसी साल की इनकम और एक्सपेंस दिखाने पड़ेंगे, इनकम्स वेदर रिसीव्ड और नॉट और एक्सपेंस वेदर पेड और नॉट। और हाइब्रिड सिस्टम होता है तीसरा, इसमें है हाइब्रिड सिस्टम। हाइब्रिड सिस्टम इन दोनों का मिक्स को हम हाइब्रिड सिस्टम बोलेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीन जो बेसिक अजम्पशन है उसमें पहली जो है गोइंग कंसर्न। शॉर्ट में बता रहा हूं, बिजनेस इनडेफिनेट पीरियड के लिए चलता है। कितने पीरियड के लिए? इनडेफिनेट पीरियड के लिए, ठीक है। गोइंग कंसर्न है यानी बिजनेस चलता रहता है, और क्योंकि बिजनेस इनडेफिनेट पीरियड के लिए चलता है तो दूसरा इसने कहा कि उसी बेसिस पे हम अपने एक्सपेंडिचर को, हमारे जो एक्सपेंडिचर हैं उनको दो हिस्सों में बांट लेते हैं। एक हमारे हो गए कैपिटल एक्सपेंडिचर जिनका बेनिफिट हमें मोर देन वन ईयर मिलता है, और एक हमारे बन जाते हैं रेवेन्यू एक्सपेंडिचर जिनका बेनिफिट हमें with in the accounting period मिल जाता है, यानी जो बार-बार हमें बेनिफिट लेने के लिए बार-बार खर्चा करना पड़े वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर। और कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या है? कभी-कभार होने वाला खर्चा, नॉन रिकरिंग का खर्चा, for example purchase of fix assets, purchase of fix assets, land, building, plant, machinery वगैरह खरीदना। और रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कौन से हो गए? जैसे rent paid, salary paid, ठीक है, तो ऐसा खर्चा जिनका benefit within the account period exhaust हो जाता है वो रेवेन्यू है, और जिनका बेनिफिट मोर देन वन ईयर मिलेगा वो हमारा कैपिटल एक्सपेंडिचर है। तो इसी ये तो दो चीज़ें आपको याद रखनी है बेसिक अजम्पशन में। एक तो बिजनेस जो है इनडेफिनेट पीरियड के लिए चलता है, दूसरा क्योंकि बिजनेस इनडेफिनेट पीरियड के लिए चलता है, लॉन्ग पीरियड के लिए चलता है, लॉन्ग नहीं कह सकते, इनडेफिनेट कहेंगे ज़्यादा अप्रोप्रिएट वर्ड है। तो उसी को फॉलो करते हुए हम अपने एक्सपेंडिचर को दो हिस्सों में बांटते हैं, एक वो खर्चा जिसका बेनिफिट आपको उसी साल मिलेगा और एक वो खर्चा जिसका बेनिफिट आपको मोर देन वन ईयर मिलता है। चलिए जी नेक्स्ट पे मूव करते हैं। याद रखना ये सारे पॉइंट्स क्योंकि एमसीक्यूज में पूछे जाएंगे। Next is consistency assumption. Consistency किसे कहते हैं भाई? अकाउंटिंग की बात करें तो कंसिस्टेंसी का मतलब होता है लगातार, यानी जो मेथड ऑफ अकाउंटिंग आपने एक बार फॉलो किया आपको साल दर साल हर साल उसी को फॉलो करना है। आप उसको चेंज कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि चेंज नहीं कर सकते, आप उसको चेंज कर सकते हो, लेकिन आपको पूरा उसका डिस्क्लोजर देना पड़ेगा कि आपको चेंज करने से आपकी जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है उस पर किस तरह का फर्क पड़ा है। ठीक है, तो कंसिस्टेंसी कहता है कि कई बार अकाउंटिंग आपको दो मेथड ऑफ अकाउंटिंग देता है। फॉर एग्जाम्पल डेप्रिसिएशन चार्ज करने के दो मेथड होते हैं। फर्स्ट होता है straight line method, straight line method, ठीक है, और दूसरा होता है इसमें diminishing value method, diminishing value method. Straight line method को हम एक्चुअल कॉस्ट मेथड के नाम से भी जानते हैं, एक्चुअल कॉस्ट मेथड, या इसको फिर फिक्स इंस्टॉलमेंट मेथड के नाम से भी जानते हैं। तो सबका मतलब एक ही है। मतलब क्या है स्ट्रेट लाइन मेथड या एक्चुअल कॉस्ट मेथड का, कि जो डेप्रिसिएशन हम एक्चुअल कॉस्ट पे कैलकुलेट करेंगे, मशीन की कॉस्ट पे कैलकुलेट करेंगे या एसेट की कॉस्ट पे कैलकुलेट करेंगे, हमें हर साल वही डेप्रिसिएशन लगानी है। तो जो डेप्रिसिएशन आपने मशीन की कॉस्ट पे या एसेट की कॉस्ट पे कैलकुलेट की, जिस समय आपने उसका प्राइस पे किया, टोटल कॉस्ट जो उसकी हुई, अ, मशीन की कॉस्ट प्लस उसके इंस्टॉलेशन या उस पर जो भी कोई खर्चा आया, उस पर जो टोटल आपने डेप्रिसिएशन लगाई, फॉर एग्जाम्पल एक मशीन की कॉस्ट मान लो एक लाख है और मान लो इस पे ऊपर इंस्टॉलेशन चार्जेस जो हैं, मशीन के इंस्टॉलेशन चार्जेस जो हैं वो बीस हज़ार हैं, तो कुल मिला के कॉस्ट हो गई एक लाख बीस हज़ार। ठीक है, तो आपको अगर स्ट्रेट लाइन मेथड से डेप्रिसिएशन लगानी है टेन परसेंट, तो एक लाख बीस हज़ार का दस परसेंट कितना हो गया, बारह हज़ार। तो आपको हर साल बारह हज़ार डेप्रिसिएशन लगानी पड़ेगी। ये हो गया स्ट्रेट लाइन मेथड या एक्चुअल कॉस्ट मेथड या फिर fix instalment method. Diminishing value method में क्या होता है कि जैसे जैसे मशीन की कॉस्ट कम होती है बिकॉज ऑफ डेप्रिसिएशन, वैसे वैसे उसकी, अ, जो डेप्रिसिएशन है वो भी कम हो जाएगी। एक एग्जांपल के तौर पे समझाता हूं, इसको मैं मिटा देता हूं। डिमिनिशिंग वैल्यू मेथड में मान लो कि आपने एक मशीन खरीदी, आपने एक मशीन खरीदी एक लाख रुपए की, ठीक है, और आपको हर साल डेप्रिसिएशन लगानी है दस परसेंट। तो अगर मैं एक लाख का दस परसेंट पहले साल डेप्रिसिएशन लगाऊं, ये पहले साल की डेप्रिसिएशन, तो पहले साल के बाद मशीन की वैल्यू बची नाइन्टी थाउजेंड। तो अगली बार मैं जब डेप्रिसिएशन लगाऊंगा वो दस परसेंट ही लगाऊंगा, लेकिन जो वैल्यू बची होगी, कितनी वैल्यू बची थी, नब्बे हजार, तो नब्बे हजार के दस परसेंट पे मैं इस वैल्यू को लगाऊंगा, डेप्रिसिएशन को लगाऊंगा, यानी नौ हजार। अब वैल्यू कितनी बची, एटी वन थाउजेंड। अगर मान लो मुझे फिर तीसरे साल डेप्रिसिएशन लगानी है at the rate of ten percent, तो मैं इसी एटी वन थाउजेंड पे लगाऊंगा जो कि आएगी एटी वन हंड्रेड। तो डिमिनिशिंग वैल्यू, डिमिनिशिंग का मतलब होता है डिक्रीज होना। जैसे जैसे एसेट की वैल्यू, देखो एक लाख से नब्बे हजार हुई, नब्बे हजार से एटी वन थाउजेंड हुई, जैसे जैसे एसेट की वैल्यू डिक्रीज हो रही है वैसे वैसे आप देखो डेप्रिसिएशन पहले दस हजार थी, ठीक है, फिर कितनी हो गई नौ हजार, फिर कितनी हो गई एटी वन हंड्रेड। तो डिमिनिशिंग वैल्यू मेथड वो होता है जिसमें एसेट की वैल्यू के साथ साथ उसकी डेप्रिसिएशन भी कम होती जाती है। और स्ट्रेट लाइन मेथड में क्या होता है, एसेट की वैल्यू तो कम होती है लेकिन डेप्रिसिएशन आपकी सेम रहती है। जैसे मैंने पहले बताया कि बारह हजार डेप्रिसिएशन हमने कैलकुलेट की थी, हर साल वही चलेगी। तो दो मेथड ऑफ अकाउंटिंग हो गए। आप अगर स्ट्रेट लाइन मेथड से अपने एसेट की वैल्यू कम करते हो तो हर साल आपको सेम मेथड अप्लाई करना है। ये नहीं कि एक साल आपने स्ट्रेट लाइन मेथड ले लिया, दूसरे साल डिमिनिशिंग वैल्यू। अगर आप डिमिनिशिंग वैल्यू मेथड से अपने एसेट की वैल्यू कैलकुलेट कर रहे हो तो हर साल आपको इसी मेथड को फॉलो करना है। तो आप इंटरचेंज नहीं कर सकते, कभी इधर जंप कर लिया कभी इधर जंप कर लिया, ऐसा नहीं कर सकते हो। तो कंसिस्टेंसी कहता है कि जो मेथड ऑफ अकाउंटिंग आपने एक बार फॉलो किया, साल दर साल आप उसी को फॉलो कर, करोगे। हाँ, किसी समय अगर आपको चेंज करना ही पड़ेगा तो आपको पूरा डिस्क्लोजर देना पड़ेगा कि चेंज करने से आपकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे क्या असर पड़ा। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक्रूअल अजम्पशन। देखिए एक्रूअल अजम्पशन क्या कहता है कि आपको जो प्रॉफिट दिखाना है इस साल का, इस साल का प्रॉफिट दिखाने के लिए आपको इसी साल की इनकम लेनी है और इसी साल के खर्चे लेने हैं। तो इस साल की इनकम, कोई भी ऐसी इनकम जो इस साल की है, मान लो आपको नहीं मिली, आपको इस साल कोई इंटरेस्ट मिलना था पांच हजार का नहीं मिला, इसका मतलब ये नहीं है कि आप उसको जब मिलेगा तब रिकॉर्ड करोगे। आप इसी साल का जो आपका अकाउंटिंग पीरियड है उसी में उसको रिकॉर्ड करोगे, वेदर रिसीव्ड और नॉट। तो इनकम के लिए क्या था, वेदर आपकी इनकम रिसीव हुई या नहीं हुई, आपने उसी साल रिकॉर्ड करनी है जिस साल की एक्चुअल में वो है। इसी तरह खर्चे भी आपने उसी साल रिकॉर्ड करनी है जिस साल के वो है, वेदर पेड और नॉट। तो आपने कई बार देखा होगा जब हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में मान लो मैंने बीस हजार सैलरी दे दी और सपोज मैंने पच्चीस हजार देनी थी लेकिन बीस ही दी है, तो मैं यहां पर ऐड कर दूंगा आउटस्टैंडिंग सैलरी। हम जनरली उसमें ऐड कर देते हैं वो पांच हजार की सैलरी। क्यों भाई, अभी तक हमने दी नहीं है, लेकिन क्योंकि ये इसी साल की सैलरी है, बेशक मैं अगले साल ही दूंगा, लेकिन रिकॉर्डिंग उसको इसी साल के प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में मुझे करनी पड़ेगी। तो जितने भी एक्सपेंस हैं आपके इस साल के आपने लेने हैं, वेदर पेड और नॉट, और सेम इनकम के लिए इस साल लिए लेनी है इनकम। इनकम आपको पता है इस तरफ आती है। मान लो आपको कोई इंटरेस्ट है आपको 6000 मिला है लेकिन मिलना 10,000 था, तो मैं उसको भी ऐड कर लूंगा। बेशक मुझे मिलेगा अगले साल, तो मैं लिख दूंगा भाई ये मेरा एक्रूड इंटरेस्ट है जो अभी मुझे नहीं मिला, तो मैं इसको भी लिखूंगा। तो सिंपल ये Concept ये कहता है कि इनकम और expense whether received और not, expense whether paid और नॉट, आपको उसी साल रिकॉर्ड करने हैं जिस साल के वो हैं, इरिस्पेक्टिव ऑफ कि जब कब आपको वो मिले या कब आपने पे किए। That is accrual assumption for you. चलिए जी आगे बढ़ते हैं। अब आगे ये तीन अजम्पशंस थी फंडामेंटल अकाउंटिंग अजम्पशंस, इन्हीं के ऊपर अकाउंटिंग प्रिंसिपल बेस्ड हैं। पहला प्रिंसिपल जो है वो है अकाउंटिंग एंटिटी प्रिंसिपल। ये प्रिंसिपल क्या कहता है कि ओनर जो है वो अलग है और बिजनेस अलग है। मान लो ओनर जो है, कोई भी नाम होगा वो, उसने एक बिजनेस शुरू किया, ठीक है, उसने पैसा लगा दिया, ठीक है, बिजनेस शुरू कर लिया। अब हमें जो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करनी है वो बिजनेस के पर्सपेक्टिव से रिकॉर्ड करनी है। जैसे बिजनेस ने कोई परचेज की, कोई सेल की, तो वो हम रिकॉर्ड करेंगे, कोई एक्सपेंस पे किया रिकॉर्ड करेंगे। लेकिन ओनर ने अपनी पॉकेट से, याद रखना, अपनी जेब से अपने लिए कुछ खरीदा, वो हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे। तो अकाउंटिंग एंटिटी प्रिंसिपल कहता है कि ओनर जो है वो अलग है, बिजनेस अलग है, हमें हर ट्रांजैक्शन को बिजनेस के पर्सपेक्टिव से रिकॉर्ड करना है, ना कि ओनर के पर्सपेक्टिव से। तो, uh, this is accounting concept for you. तो चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है? आगे next is full disclosure principle. Full disclosure principle क्या कहता है? ये कहता है कि आपके पास जो भी ऐसी वाइटल इंफॉर्मेशन है, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, ऐसी इंफॉर्मेशन जिससे किसी का डिसीजन चेंज हो सकता है, आपको वो दिखानी है। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक इन्वेस्टर हूं, ठीक है, मैं किसी कंपनी में पैसा लगाना चाहता हूं। अगर मुझे ये पता चलता है कि उस कंपनी का पिछले साल प्रॉफिट 2 करोड़ का था, लेकिन इस साल उसने सिर्फ 10 लाख रुपया कमाया, तो ये एक ऐसी इंफॉर्मेशन है जिससे मेरा जो इन्वेस्टमेंट का डिसीजन है वो चेंज हो सकता है। तो फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल कहता है कि हर वो इंफॉर्मेशन जो वाइटल है, इंपॉर्टेंट है, किसी के लिए भी, अब किसी भी यूजर के लिए, आपको उसको दिखाना है। तो ये एक ऐसी इंफॉर्मेशन थी कि 2 करोड़ से प्रॉफिट कंपनी का 10 लाख रह गया, तो ये एक ऐसी इंफॉर्मेशन है जो मेरा डिसीजन चेंज कर सकती है कि मैं इस कंपनी में पैसा लगाऊं या ना लगाऊं। तो हमें वो हर इंफॉर्मेशन जो किसी के लिए, जो यूजर्स के लिए, चाहे वो इंटरनल यूजर है या एक्सटर्नल यूजर है, उसके लिए इंपॉर्टेंट है, उसके लिए मायने रखती है, उसका डिसीजन चेंज कर सकती है, वो पूरा दिखाना है। ये बताता है फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल, यानी हमें कुछ भी छुपाना नहीं है। I hope ये क्लियर हो गया। इसके अगेंस्ट एक और प्रिंसिपल है, पहले मैं उसकी बात करूंगा। हम्म, उसको कहीं कहाँ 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 कहाँ, ये आ गया मटेरियलिटी प्रिंसिपल। ये क्या कहता है, ये उसके कंट्राडिक्शन में खड़ा है, थोड़ा सा उसका ऑपोजिट है। ये कहता है भाई हर चीज बताने की जरूरत नहीं है, हर चीज बताने की जरूरत नहीं है। कोई ऐसी चीज जिसको बताने या ना बताने से किसी पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप वो इंफॉर्मेशन ना भी बताओ तो चलेगा। अब जैसे फुल डिस्क्लोजर में मैंने कहा कि 2 करोड़ का ही प्रॉफिट था बिजनेस का, लेकिन अगले साल वो रह गया सिर्फ 10 लाख, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है भाई, किसी के लिए भी इंफॉर्मेशन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन कोई ऐसी इंफॉर्मेशन, मान लो मैं कहता हूं कि जिस कंपनी में पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूं वहां पे, वहां से कोई 500 रुपए की चोरी हो गई, 1000 रुपया चोरी हो गया, या कुछ छोटे मोटे 50,000 रुपए के एसेट्स का कुछ, अ, जो है डैमेज हो गया, तो ऐसी कोई इंफॉर्मेशन यानी जिसकी बहुत छोटी वैल्यू है, यानी जो मेरे डिसीजन को चेंज नहीं कर सकती, मुझे क्या फ़र्क पड़ेगा अगर मुझे ये पता चलता भाई जिस कंपनी में मैं इन्वेस्ट कर रहा हूँ वहाँ पे 1000 रुपये का घपला हो गया, अरे ये कोई इन्फॉर्मेशन है ही नहीं। तो छोटी मोटी कोई इंफॉर्मेशन जिससे मेरी इन्वेस्टमेंट डिसीजन पे या किसी के भी डिसीजन पे कोई चेंज नहीं आएगी, वो आप दिखा भी सकते हो। तो ये प्रिंसिपल कहता है that materiality refers to the relative importance of item, ये कि उस, अ, जो आइटम है उसकी इंपॉर्टेंस कितनी है। It requires that while recording and presenting the financial information the focus should be on material item, यानी किस आइटम पे होना चाहिए, मटेरियल, यानी जिसकी कोई वैल्यू है। एन आइटम और disclosure is material if it is, it will influence the decision of the user. एक आइटम का डिस्क्लोजर, एक आइटम का मटेरियल तब होगा, उसका डिस्क्लोजर तब होगा जब वो किसी के डिसीजन को चेंज कर सके। तो जैसे मैंने दो चीजें बताई कि 2 करोड़ से सेल आपके रह गए 10 लाख, अ, या प्रॉफिट 10 लाख रह गया, ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। लेकिन 1500 रुपए की चोरी हो गई, कोई, अ, छोटा मोटा एसेट जो है मिसप्लेस हो गया, गुम हो गया, चोरी हो गई, ये कोई ऐसी इंफॉर्मेशन नहीं है जिसको हम दिखाएं। तो ऐसी इंफॉर्मेशन को हम ना भी दिखाएं तो चलेगा, ठीक है। चलिए जी बढ़ते हैं आगे, आगे नहीं वापस पीछे, क्योंकि हम कुछ छोड़ के आए थे। फुल डिस्क्लोजर हो गया। डुअलिटी, देखिए एक ट्रांजैक्शन के दो एस्पेक्ट हैं। देखो जब एक ट्रांजैक्शन है ना तो एक लेनदार एक देनदार होगा, एक एस्पेक्ट डेबिट होगा, एक एस्पेक्ट क्रेडिट होगा। तो डुअलिटी Concept ये कहता है कि हर ट्रांजैक्शन के दो एस्पेक्ट हैं, डेबिट और क्रेडिट, और दोनों क्या हैं, बराबर हैं। तो आते हैं जरा, this principle state that every transaction must be viewed from two aspects. If it therefore necessitates that minimum two account will be involved in recording a transaction. तो कहता है ये जरूरी है कि दो अकाउंट इन्वॉल्व हों एक ट्रांजैक्शन में। तो दो एस्पेक्ट मैंने जैसे कहा कि एक डेबिट और क्रेडिट। अब दो अकाउंट क्या होंगे, एक अकाउंट क्या होगा डेबिट होगा और दूसरा अकाउंट क्या होगा क्रेडिट होगा। तो मिनिमम दो अकाउंट, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं लेकिन मिनिमम कितने, दो से कम तो हो ही नहीं सकते, क्योंकि एक ट्रांजैक्शन तब ट्रांजैक्शन है जब वो दो चीजों को इफेक्ट करे। जैसे एक लेनदार है एक देनदार है, ठीक है। जैसे आपने एक एसेट खरीदा तो एक एसेट आया एक चला गया, कैश चला गया, जो बदले में एसेट खरीदा वो आपके पास आ गया, तो दो एस्पेक्ट हो गए वो। Next, objectivity principle.
ऑब्जेक्टिविटी प्रिंसिपल ये कहता है कि आप जो ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करते हो, हम क्या करते हैं, सबसे पहले जर्नल बनाते हैं, बराबर है। ऑब्जेक्टिविटी प्रिंसिपल ये कहता है कि किसी भी ट्रांजैक्शन को जो आपने रिकॉर्ड किया है उसको वेरीफाई करने के लिए आपके पास कोई ना कोई एविडेंस या प्रूफ होना चाहिए। आपने एक टॉपिक पढ़ा था सोर्स डॉक्यूमेंट एंड वाउचर्स, तो वो सोर्स डॉक्यूमेंट एंड वाउचर्स क्या है, वो एक एविडेंस होते हैं। भाई जब आप किसी को कोई चीज़ बेचते हो तो आप एक बिल बनाते हो, इनवॉइस बनाते हो, तो वो भी एक एविडेंस है कि दो लोगों के बीच कुछ लेन देन हुआ है, कुछ ट्रांजैक्शन हुई है। तो जो आप ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करो, जर्नल में रिकॉर्ड करोगे, उसके, उसकी सपोर्ट के लिए आपके पास कोई ना कोई एविडेंस होना चाहिए वेरीफाई करने के लिए कि दो लोगों के बीच ट्रांजैक्शन हुई। That is objectivity principle. The principle of, of objectivity requires that the accounting data should be very verifiable and free from any bias. वो वेरीफाइबल होने चाहिए, यानी हमको वेरीफाई कर लें, हमारे पास प्रॉपर रिकॉर्ड होने चाहिए और फ्री फ्रॉम एनी बायस, यानी आपके खुद की कोई उसमें जो है, आपके अपने हिसाब से या अपने दिमाग के हिसाब से आप अपनी उसमें कुछ चेंजेस नहीं ला सकते। चलिए next is historical cost principle. पहले इसके बारे में थोड़ा बता देता हूँ। हिस्टोरिकल कॉस्ट प्रिंसिपल ये कहता है कि आप जो फिक्स एसेट, याद रखना फिक्स एसेट की बात हो रही है, आप जो फिक्स एसेट खरीद रहे हो उस पे आपने जो प्राइस पे किया, फॉर एग्जांपल आपने एक मशीनरी खरीदी सपोज दो लाख रुपए की, ठीक है, और मान लो इस पे कुछ खर्चा आ गया, इसकी इंस्टॉलेशन या ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस है ना, या ट्रांसपोर्टेशन, अब मशीन आपने कोई बड़ी बड़ी मशीन्स होती हैं वो खुद चल के तो आएँगे नहीं, उनको लाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा करना पड़ेगा, इंस्टॉल करने के लिए इंजीनियर बुलाने पड़ेंगे, वो भी खर्चा होगा। तो सपोज करो पचास हज़ार आपने ये सारा खर्चा कर दिया, तो आपके पास मशीनरी की कॉस्ट ढाई लाख है। तो हिस्टोरिकल कॉस्ट प्रिंसिपल कहता है ये है कि आपने जो प्राइस पे किया किसी मशीन को खरीदने के लिए, परचेज करने के लिए, फर्दर अकाउंटिंग उसी प्राइस पे होगी। अब मुझे अगर डेप्रिसिएशन लगानी है तो मैं इसी ढाई लाख पर वो डेप्रिसिएशन को कैलकुलेट करूंगा। मान लो अगर उसकी डेप्रिसिएशन दस परसेंट है, मैं ये अज्यूम करके चलता हूं कि दस परसेंट है, इसका मतलब साल के बाद उसकी वैल्यू पच्चीस हज़ार कम हो जाएगी, नहीं दो लाख पच्चीस हज़ार हो जाएगी। क्या असल में उसकी वैल्यू दो लाख पच्चीस हज़ार है? नहीं। मार्केट प्राइस हो सकता है दो पच्चीस से ज़्यादा हो, मार्केट प्राइस हो सकता है दो पच्चीस से कम हो। तो डजेंट मैटर कि मार्केट प्राइस क्या है। हिस्टोरिकल कॉस्ट प्रिंसिपल कहता है कि आपको ये नहीं देखना कि आपको ये नहीं देखना कि उसका अभी मार्केट प्राइस क्या है। जिस प्राइस पे आपने खरीदा फर्दर अकाउंटिंग उसी प्राइस पे होगी, डेप्रिसिएशन उसी प्राइस पे लगेगी और अपनी books of accounting balance sheet में उसी प्राइस पे जो डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करके वैल्यू बचेगी उसी पे आप अपनी उसकी बैलेंस शीट को दिखाओगे। So it requires that all the transaction should be recorded at their monetary cost, यानी जितनी वैल्यू आपने जिस जो वैल्यू आपने पे की है खरीदने के लिए। According to this principle assets is recorded at cost at the time of its purchase, वही मैं बता रहा था, but is systematic reduce by charging depreciation, और उसको धीरे धीरे करके उसकी वैल्यू कम की जाती है, कैसे? डेप्रिसिएशन लगाकर। यानी मार्केट प्राइस का कोई लेना देना नहीं है।
ये प्रिंसिपल हमने पढ़ लिया, मटेरियलिटी। नेक्स्ट, कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल। देखिए कंसिस्टेंसी प्रिंसिपल क्या कहता है, ये एक मिनट, हमने शायद बेसिक अजम्पशन में पढ़ लिया है, जस्ट ए सेकेंड। हाँ, ये तो हमने पढ़ लिया, ये तो रिपीट हो गया इसमें। चलो जी, इसको मैं अभी स्किप करूंगा क्योंकि ये बेसिक अकाउंटिंग जो अजम्पशन थी हमारी तीन, उसमें हमने पढ़ लिया है। बढ़ते हैं आगे। प्रूडेंस, प्रूडेंस प्रिंसिपल क्या कहता है, या कंजर्वेटिज्म भी कहते हैं। ये प्रिंसिपल ये कहता है कि हमें बिजनेस में एक्सपेक्टेड जो लॉसेज हैं, यानी जो हमें लगता है कि लॉसेज हो सकते हैं हमारे, उनको रिकॉर्ड कर लेना है, लेकिन एक्सपेक्टेड गेन्स को रिकॉर्ड नहीं करना। तो प्रूडेंस प्रिंसिपल बेसिकली हमें कहता है कि सेफ प्ले करो। सेफ प्ले कैसे करो कि आपको लगता है कि कुछ लॉसेस हो सकते हैं, फॉर एग्जांपल डेटर्स हैं, जैसे डेटर्स मतलब जिनको हमने उधार दे रखा है। अगर मान लो कि मैंने 50 बंदों को उधार दे रखा है, तो क्या ये ज़रूरी है कि 50 के 50 मुझे पैसा देंगे? नहीं। हर बिजनेसमैन को पता होता है with the, with help of past experience कि जब वो उधार देता है तो कितना पैसा उसको वापस नहीं आता। तो मान लो अगर मुझे ही एज ए बिजनेसमैन पता है कि, अ, सपोज मैं, अ, बच्चों की बात करता हूँ कि बच्चे आते हैं पढ़ने, तो अगर मेरे पास 100 बच्चा पढ़ रहा है तो मुझे पता है कि 100 के 100 फीस मुझे नहीं आएगी। हो सकता है कुछ बच्चे बीच में ट्यूशन छोड़ दें या कोई भी वजह हो, तो मुझे पूरा पैसा नहीं मिलेगा। तो एक फेयर आइडिया रहता है कि कितने मेरे जो पैसा है रिकवर नहीं होगा, जिसको हम कहते हैं डाउटफुल डेट्स। जो पैसा मेरा हो सकता है फ्यूचर में ना रिकवर हो, उसको कहते हैं डाउटफुल डेट्स। तो ये मेरा एक्सपेक्टेड लॉस है, हुआ नहीं है, एक्सपेक्टेड है। तो ऐसे लॉसेज को मैं रिकॉर्ड कर लूंगा, लेकिन एक्सपेक्टेड गेन्स को रिकॉर्ड नहीं करूंगा। तो प्रूडेंस Concept ये कहता है कि आप एक्सपेक्टेड गेन्स को रिकॉर्ड नहीं करोगे, लेकिन एक्सपेक्टेड लॉसेज को रिकॉर्ड करोगे। तो क्या है, according to this principle a business shall not anticipate profit. एक बिजनेस को अपने प्रॉफिट को एंटिसिपेट नहीं करना, यानी आप अपने होने वाले फ्यूचर के प्रॉफिट को आप अपनी बुक्स में जगह नहीं दोगे, but provide for all possible losses. लेकिन हाँ, जितने पॉसिबल लॉसेस हो सकते हैं उनको जगह दोगे, वो आप अपनी बुक्स में रिकॉर्ड कर सकते हो। This principle is use in following circumstances. कहाँ कहाँ यूज होता है? एक तो क्लोजिंग स्टॉक जो है आपको किस प्राइस पे रखना है, कॉस्ट और market price whichever is less. याद रखना, हम अपने क्लोजिंग स्टॉक को ट्रेडिंग अकाउंट में और बैलेंस शीट के अंदर, आपको पता है दो जगह आता है, किस प्राइस पे रखेंगे, कॉस्ट प्राइस यानी जो पैसा आपने खर्चा और मार्केट प्राइस जो उसका अब प्राइस है, दोनों में से which ever is less, जो वैल्यू कम वाली होगी हम उस प्राइस पे रिकॉर्ड करेंगे। दूसरा, creation of provision for doubtful debts. ये मैंने अभी बताया कि जो पैसा आपको ऐसा लगता है कि रिकवर नहीं होगा उसके लिए पहले से हम प्रोविजन बना के रख देते हैं। और writing off the intangible asset, intangible asset आपको पता ही है, गुडविल, पेटेंट, कॉपीराइट, यानी जिनको हम देख नहीं सकते, तो उनकी वैल्यू को राइट ऑफ करना यानी उन पर डिप्रिसिएशन चार्ज करना। तो ये तीन जो हैं ये इसी प्रूडेंस Concept के ऊपर बेस्ड हैं। बढ़ते आगे, मनी मेजरमेंट प्रिंसिपल, देखिए बिजनेस में आपको दो तरह के ट्रांजैक्शन मिलेंगी। एक ट्रांजैक्शन हो गई जिसकी कोई मनी वैल्यू है, ठीक है, मान लो एक्स एक्स कंपनी है कोई, दो ट्रांजैक्शन होंगी, एक होंगी जिसकी कोई मनी वैल्यू है, एक होगी जिसकी कोई मनी वैल्यू नहीं है। For example hired an employee, मैंने एम्प्लॉय हायर किया, ठीक है, स्ट्राइक बाय एम्प्लॉय, या मैं कहूं कि कोई बड़ा एफिशिएंट एम्प्लॉय है, ये ऐसी ट्रांजैक्शन है जिनकी कोई मनी वैल्यू नहीं है। तो इन ट्रांजैक्शंस को हम अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में जगह नहीं देंगे, इनको हम रिकॉर्ड नहीं करेंगे। लेकिन कोई ऐसी ट्रांजैक्शन जिसकी कोई मनी वैल्यू है, जैसे मैंने गुड्स परचेज की, परचेज गुड्स फॉर कैश या सोल्ड गुड्स फॉर कैश, तो ऐसी ट्रांजैक्शन जिनकी, जिनकी कोई मनी वैल्यू है हम उनको रिकॉर्ड करेंगे। तो मनी मेजरमेंट प्रिंसिपल क्या कहता है? According to this principle transactions and events that can be measured in money terms are recorded. Transaction event जिनको हम मनी टर्म में मेजर कर सकें हम उनको रिकॉर्ड करेंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट पे, अकाउंटिंग पीरियड प्रिंसिपल। देखिए बिजनेस एक गोइंग कंसर्न है, चलता रहता है, ठीक है, तो बिजनेस की जो परफॉर्मेंस है हम कब देखेंगे? देखिए अगर बिजनेस चलता रहेगा तो जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो, आपने फर्स्ट की, सेकंड की, थर्ड की, फोर्थ की, फिफ्थ, सिक्स, सेवन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ, हर साल आपका रिजल्ट आता है। अब क्या ऐसा क्यों नहीं करते कि हम जब आपने स्कूल में एडमिशन ली फर्स्ट टाइम, सीधा रिजल्ट 12th में निकाले, ग्रेजुएशन करके निकालें, ऐसा क्यों नहीं होता? ऐसा इसलिए नहीं होता ताकि हम अपनी परफॉर्मेंस को एक रेगुलर इंटरवल के बाद वॉच कर सकें कि हमारी परफॉर्मेंस हमारे लास्ट ईयर के मुकाबले कैसी रही, अच्छी रही या बुरी रही, अच्छी है तो और अच्छी करो, बुरी है तो इंप्रूवमेंट लाओ। तो सेम बिजनेस में होता है कि हमें हर साल अपनी परफॉर्मेंस देखनी है। तो बिजनेस चलता रहेगा, अगर हम मैं कहूँ कि मैं बिजनेस चलाता रहूँगा, जब बिजनेस बंद करूँगा तब देखूँगा, तो गड़बड़ है भाई। क्यों गड़बड़ है? कि मुझे पता ही नहीं चलेगा मैंने कितनी परफॉर्मेंस की, मेरी परफॉर्मेंस कैसी रही है। तो बिजनेस की जो जर्नी है उसको हम रेगुलर इंटरवल में बांट देते हैं, जो कि कितने महीने का होता है, जिसको हम कहते हैं अकाउंटिंग पीरियड। अकाउंटिंग पीरियड कितने महीने का होता है? 12 महीने का, 12 मंथ्स का। वो 12 मंथ्स कौन से हो सकते हैं भाई? जनवरी से दिसंबर भी हो सकता है, यानी कैलेंडर ईयर, फाइनेंशियल भी हो सकता है, फर्स्ट अप्रैल से थर्टी फर्स्ट मार्च, जो हमारा टैक्स पर्पस होता है उसके लिए फर्स्ट अप्रैल से 31 मार्च होता है। खैर आप बना सकते हो। तो ये पहला साल, ये दूसरा साल, ये तीसरा साल, इस तरह से चौथा साल, पांचवा साल, छठा साल, है ना। तो ये हमारी जो है परफॉर्मेंस जो है, हम सेकंड ईयर को फर्स्ट के साथ कंपेयर करेंगे, थर्ड को सेकंड के साथ कंपेयर करेंगे, तो इससे क्या होता है कि हमें एक आइडिया मिलता है कि हमारा बिजनेस कैसा चल रहा है। तो मान लो पहले साल मैंने शुरू किया, प्रॉफिट बड़ा कम हुआ, बड़ा कम हुआ, बड़ा कम हुआ, बड़ा कम हुआ, तो ये जो परफॉर्मेंस है बढ़, बढ़ना कम होना, बढ़ना कम होना, तो मुझे इससे आइडिया लग, लगता है कि कब मेरा प्रॉफिट बढ़ा है, किस साल कम हुआ, रीज़न ढूंढूंगा भाई कम क्यों हुआ, फिर यहाँ पे कम हुआ, मुझे रीज़न ढूंढना है।
तो ये जो साइन है ना, ये वाला साइन आपने देखा होगा फिल्मों में देखते हो ना कि वो एक पेशेंट पड़ा हुआ है और उसका ईसीजी चल रहा है ऐसे ऐसे अप डाउन अप डाउन, तो अप डाउन का मतलब उसमें सांस है, वो चल रहा है, वो जिंदा है। अगर ये सीधी लाइन होगी तो मतलब मर गया। तो हमें इस लाइन को सीधा नहीं रखना है, हमें इस लाइन को जिगजैग रखना है ताकि पता चलता रहे कि बिजनेस जिंदा और जिंदा है। तो उसकी परफॉर्मेंस के लिए हमें मेहनत करनी है। हमें ये देखना भाई इस साल मेरा प्रॉफिट यहाँ था तो यहाँ पर क्या क्या हुआ भाई, यहाँ कैसे ड्रॉप हो गया, इस साल यहाँ यहाँ बढ़ा तो किन कारणों से क्या वजह हुई बढ़ा, और यहाँ फिर घट गया, क्यों घट गया। तो अकाउंटिंग पीरियड प्रिंसिपल सिंपली ये है कि आप अपनी बिजनेस की जो लाइफ है उसको अकाउंटिंग पीरियड में बांट दो, जो कि 12 महीने का होगा, जिसमें आप अपने बिजनेस की जो परफॉर्मेंस है उसको कंपेयर कर सकते हो इस साल के परफॉर्मेंस को पिछले साल के परफॉर्मेंस के साथ। तो ये है अकाउंटिंग पीरियड प्रिंसिपल। ठीक है, चलिए जी आगे बढ़ते हैं। मैचिंग Concept, मैचिंग Concept क्या कहता है? सिंपल मैच करो भाई, आप अपनी इनकम अपना प्रॉफिट कैसे दिखाओगे? आपके पास दो चीजें होंगी, आपकी इनकम्स और आपके एक्सपेंस। तो इनकम में से आप अपने एक्सपेंस माइनस करो तो आपका प्रॉफिट या लॉस जो भी आपने किया वो आपको पता चल जाएगा। लेकिन इसके साथ ये भी कहता है कि आप जो इनकम ले रहे हो, मान लो 2021-22 का मैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना रहा हूं, तो मुझे 2021-22 की ही इनकम चाहिए, वेदर रिसीव्ड और नॉट. एक्सपेंस भी मुझे कब के चाहिए, 2021-22 का, जिस साल का मैं बना रहा हूं, वेदर पेड और नॉट. तो जिस साल का मैं प्रॉफिट दिखाना चाहता हूं उसी साल की इनकम वेदर रिसीव्ड और नॉट, और उसी साल के एक्सपेंस वेदर पेड और नॉट मुझे दिखाने पड़ेंगे। This principle state that expenses incur to earn the revenue should be recognised. कहता है जो एक्सपेंसेस हम इनकम को करने के लिए, इनकम कमाने के लिए जो खर्चा करते हैं, should be recognise as expense, उसको हम एज एन एक्सपेंस ले लेंगे in the year revenue is recognise, जिस साल की हम इनकम को कैलकुलेट करना चाहते हैं। It is not relevant when the payment was made और रिसीव्ड। कहता है इसका कोई मतलब नहीं है कि पेमेंट कब की गई या कब रिसीव की गई, पेमेंट कब की गई या कब रिसीव की गई। तो बॉटम लाइन इज दिस कि जिस साल का आप प्रॉफिट दिखाना चाहते हो उसी साल की इनकम वेदर रिसीव्ड और नॉट, उसी साल के एक्सपेंस वेदर पेड और नॉट, वो आपको दिखाने हैं। चलिए जी आगे देखते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आपने याद रखने हैं। Accounting principle are described by various terms. Accounting principle को अलग अलग नाम से जानते हैं, assumptions, convention, concept, doctrines, postulates, ये। उसके बाद एक just a second, then basic accounting assumptions are broad concept that that involve generally accepted accounting principle on which the practice accounting is based. तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है। Basic accounting principles are accounting guidelines that has been generally accepted and have impact on the form and content of financial statement, और modifying principles are the basic principle with certain specific qualification. ये देखो मॉडिफाइंग प्रिंसिपल के बारे में मैंने नहीं बताया, ये छोटा सा बता देता हूँ कि हमारी नेसेसिटी और ज़रूरतों के हिसाब से प्रिंसिपल को मॉडिफाई किया गया, जिसमें मॉडिफाइंग प्रिंसिपल में मटेरियलिटी प्रिंसिपल आता है, कंजर्वेटिज्म आता है, कंसिस्टेंसी आता है। तो इसमें एक दो चार प्रिंसिपल और आते हैं जिनको हम कहते हैं मॉडिफाइंग प्रिंसिपल। ये हमारी ज़रूरतों के हिसाब से इनको दोबारा से मॉडिफाई करके बनाया गया, तो उनको हम बोलेंगे मॉडिफाइंग प्रिंसिपल। ज़्यादा डेप्थ में जाने की ज़रूरत नहीं है। चलिए जी, यहाँ तक हो गया। अब आ गए mcqs। mcqs के लिए live session शाम को छः बजे। आज आपका काम है, आपको कसम है आंसर्स मत देखना यार, आपको अगर सॉल्व करना ही है तो घर पे सॉल्व करके रखो, आंसर्स मत देखना। शाम को ये थियोरेटिकल पढ़ के रखो, इसी में से mcqs निकलेंगे। शाम को छः बजे live session हम इस mcqs का लेके आएंगे। और बच्चों की डिमांड थी फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट का जो एग्जाम जम्मू में हुआ था उसका वीडियो, वो भी आपको बहुत जल्द मिल जाएगा। अभी के लिए इतना ही, शाम को छः बजे फिर मिलते हैं एमसीक्यू के सेशन के साथ। Thank you दोस्तों, thank you very much.